हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं आपके साथ वंदिता। आज की इस वीडियो में मैं आपको कंधे से कंधे जोड़ने बताऊंगी। हम इनको सिलेंगे नहीं, हम सिलाइयों से ही इनको बंद करेंगे और बिल्कुल सफाई आ जाएगी, डिज़ाइन के साथ डिज़ाइन मिल जाएगा और ये बहुत सुंदर लगता है। उधड़ने की भी टेंशन नहीं होती है। सिलने के बाद कभी-कभी वो सिलाई वाले धागे नज़र आते हैं जो बिल्कुल अच्छे नहीं लगते हैं। तो आज जो है हम हैं इसमें सिलाइयों से ही हम लोग बनाएंगे। तो चलिए अपनी वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम नीचे वाले भाग को, अ, सीधा की तरफ से रखेंगे, ऊपर वाले भाग को उल्टी तरफ से रखेंगे। मतलब अंदर वाली साइड हमारे, हमारे दोनों सीधे पासे आ गए, ठीक है, सीधी साइड हमारी दोनों अंदर हो गई हैं, उल्टी साइड दोनों बाहर आ गई हैं, यहाँ भी और यहाँ भी। तो ये दोनों उल्टी साइड हमारी बाहर हो गई है। देखिए, सबसे पहले आप अपने कंधे नापिए कि क्या ये बिल्कुल बराबर हैं। ये देखिए, आपकी घटाई सेम आनी चाहिए, ये फंदे बराबर हैं। तो आप सबसे पहले एक धागा इधर है और एक धागा इधर है, कोई बात नहीं, हमें सिर्फ एक धागा इधर से चाहिए। हम इन दोनों सिलाइयों को ऐसे पकड़ेंगे, दोनों के फंदे भी बराबर होने चाहिए। आप गिन लीजिएगा कि दोनों फंदे बराबर हों। अब आपने एक तीसरी सिलाई लेनी है। उल्टे फंदे बनाएंगे, पहले पीछे से, फिर ये आगे वाले फंदे से हम एक फंदा ऐसे बना लेंगे और दोनों सिलाइयों से एक एक फंदा उतार देंगे ऐसे, ठीक है। एक फंदा बन गया। अब हम फिर से क्या करेंगे, एक फंदा पीछे से, एक फंदा अगली सिलाई से और इसको हम उल्टा बुन लेंगे ऐसे, और फिर दोनों सिलाइयों से एक एक फंदा निकाल देंगे ऐसे। अब हमारे पास यहाँ पे दो फंदे हो गए। अब इसमें से हम पीछे वाले फंदे को आगे ले आएंगे और ऐसे इसको बंद कर देंगे। दोबारा देखिए, पहले हम पीछे से लेंगे एक फंदा, अगली सिलाई से लेंगे, इसको उल्टा बुन देंगे, दोनों फंदों से हम ब-, फंदा निकाल लेंगे और दोनों सिलाइयों से एक एक फंदा उतार देंगे। फिर पीछे वाले फंदे को आगे से ऐसे टपा के इसको छोड़ देंगे और ये हमारा बंद होना शुरू हो गया है। ये देखिए, पीछे से लेंगे, आगे से लेंगे, दोनों सिलाइयों से एक एक फंदा ले लिया है, इसको उल्टा बना देंगे, दोनों सिलाइयों से एक एक फंदा उतार देंगे जिसमें हमने बुना है। फिर पीछे वाली सिलाई, पीछे वाला फंदा जो है हम इसके ऊपर से इसको टपा देंगे और ये ऐसे बंद हो रहा है। फिर से देखिए, पीछे वाली सिलाई से एक लिया, आगे वाली सिलाई से एक लिया, दोनों से फंदा निकाल लिया, दोनों को उतार दिया, पीछे वाले को आगे लिया और ऐसे इसको बंद कर दिया। ठीक है, और ऐसे ही हम करते जाएंगे। ये देखिए, ये मैंने लास्ट तक कर दिया है और लास्ट वाले फंदे से मैंने इस बॉल को निकाल दिया, तो यहाँ पे नोट लग गई है ऐसे। और इसको टाइट हैंड से नहीं बनाना है, लूज़ हैंड से ही बनाना है। और ये देखिए, ये ऐसा नज़र आएगा, मैं सीधे से दिखा देती हूँ। ये देखिए, बिल्कुल पता नहीं लगता है कि सिला है, कैसे बनाया है, और डिज़ाइन से डिज़ाइन मिल गया है। ये देखिए, ऐसे ही अब हम दूसरे वाला भी ऐसे ही सिल लेंगे। इसमें देखिए आपका, इसमें भी देखिए एक धागा इधर है और एक धागा इधर है, तो हम इस वाले धागे से बिल्कुल ऐसे ही आगे ले आएंगे इनको, और ऐसे ही तीसरी सिलाई की हेल्प से हम इन्हें ऐसे ही बंद करते जाएंगे। दोनों सिलाइयों से एक एक फंदा लेंगे और उतार देंगे। ठीक है, तो आप इसको भी कर लीजिए, तो हमारे दोनों कंधे तैयार हो जाएंगे। ये देखिए, मेरे दोनों कंधे ये सिल गए हैं और जो थोड़े-थोड़े एक, एक तरफ का धागा मैंने तोड़ दिया है, एक तरफ का मैंने थोड़ा सा रखा है सिलने के लिए। और जो है बाकी जो गले की साइड है वो धागा मुझे तोड़ना ही पड़ेगा। इस साइड है वो थोड़ा सा मैंने रख लिया है, या मेरी बॉल ख़त्म हो गई थी तो मैंने इतना यहाँ पे ऐसे छोड़ दिया, तो सिलाई में या कंधे में हो जाएगा। तो ऐसे हमने ये सिल लिए हैं अपने कंधे। तो देखिए कितनी सफाई से कंधे सिले गए हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम ये गला बनाएंगे, सीधा दिखा देती हूँ। ये देखिए, नेक्स्ट वीडियो में मैं ये गले के फंदे उठाएंगे, गला बनाएंगे। ठीक है, तो आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। Thank you, keep watching.